तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कंटेंट टेबल से। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि मैप, ठीक है, तवा रिवर का मैप देखेंगे, फिर थोड़ा और डिटेल में जाएंगे, उसके बाद हम सीधे कंटेंट में जाएंगे, ठीक है। कंटेंट के बाद हम थोड़ा गूगल मैप में देखेंगे कि तवा का टोपोग्राफी क्या है, बड़ा मज़ा आएगा थ्री डी व्यू में। उसके बाद डेफिनेटली हम एज यूजुअल एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है आपका तवा रिवर, ठीक है। तो बेसिकली तवा रिवर दो जगह से स्टार्ट होता है। कुछ बुक्स इसको कहती है कि ये पचमढ़ी होशंगाबाद साइड से स्टार्ट होता है और कुछ बुक्स इसको कहते हैं कि ये बैतूल से स्टार्ट होता है। तो एक्चुअली दोनों सही है, दोनों जगह से ये स्टार्ट होता है। दो ब्रांचेस हैं, ठीक है, दो ब्रांचेस है तवा रिवर के। एक स्टार्ट होता है आपका पचमढ़ी होशंगाबाद साइड से, ठीक है, पचमढ़ी होशंगाबाद में, ठीक है, पचमढ़ी होशंगाबाद साइड से, और दूसरा स्टार्ट होता है बैतूल से। और ये एक्चुअली सतपुड़ा रिजर्वायर में जाके मिल जाती है और मेन तवा रिवर सतपुड़ा रिवर से निकल के आती है। चलिए तो मैं डिटेल में समझाता हूँ, अभी बस एक थोड़ा सा बेसिक देख लो। तो ये है आपका नर्मदा रिवर, ठीक है, ये है आपका नर्मदा रिवर। और तवा स्टार्ट होता है आपका लेट्स से पचमढ़ी से, पचमढ़ी से स्टार्ट होता है और होशंगाबाद, ठीक है, होशंगाबाद में आके ख़त्म हो जाता है। चलिए अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं इसके बारे में। तो आप देख रहे हैं यह है डिटेल्ड व्यू, ठीक है, तवा रिवर का डिटेल्ड व्यू। तो मैंने बात कही थी कि तवा रिवर दो जगह से स्टार्ट होता है। पहला है आपका महादेव हिल्स, ठीक है, महादेव हिल्स, ये है आपका पचमढ़ी में, पचमढ़ी, ठीक है, पचमढ़ी में। और पचमढ़ी कहाँ पे है? होशंगाबाद में। आप शायद पचमढ़ी गए होंगे, अगर आप भोपाली, अगर आप एमपी वाले हो तो पचमढ़ी कभी ना कभी तो गए होंगे, या कभी ना कभी तो आप जाओगे ही पचमढ़ी, ठीक है, टेंशन मत लीजिए। तो बहुत शानदार, बहुत ही खूबसूरत सी जगह है, ठीक है, पचमढ़ी। तो एक है पचमढ़ी, ठीक है, और दूसरा है बैतूल, बैतूल, ठीक है। ये दो जगह से स्टार्ट होता है, एक है पचमढ़ी और दूसरा है बैतूल। तो कुछ बुक्स इसको पचमढ़ी कहती है, कुछ बुक्स इसको बैतूल कहती है, विकिपीडिया इसको बैतूल कहता है, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आया तो हम क्या मार्क करेंगे, तो वो एग्जैक्ट आंसर नहीं देंगे। एक्स फॉर एग्जांपल अगर वो पूछेंगे कि ओरिजिन ऑफ तवा रिवर कहाँ है, तो वो MPPSC वाले ऐसे सेट करेंगे पचमढ़ी, ठीक है, फिर वो सेट करेंगे भोपाल, फिर वो सेट करेंगे शिवपुरी, फिर वो सेट करेंगे मुरैना, बट वो बैतूल ऐड नहीं करेंगे, ठीक है। तो बैतूल या पचमढ़ी में थोड़ा कन्फ्यूजन है, बट ट्रूथ है कि पचमढ़ी और बैतूल से दोनों जगह से ही आता है, ठीक है। और ये सतपुड़ा रिजर्व में, सतपुड़ा रिजर्वायर में आके पानी इसका आ जाता है और फिर वहाँ से एक होके जाता है। मैं अभी दिखाता हूँ ये स्लाइड में। तो सबसे पहले मुझे इसे हटाने तो ठीक है। तो आप देख रहे हैं ये है आपका पचमढ़ी, ये है आपका पचमढ़ी के माउंटेन्स, ठीक है। और यहाँ पे एक हिल है महादेव हिल्स, ठीक है, बहुत प्यारी जगह है महादेव हिल्स, आपको जाना चाहिए, ठीक है, महादेव हिल्स। और ये है होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में, पचमढ़ी है होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में। तो यहाँ से बहुत, यहाँ पे इस एरिया में बारिश होती है तो फिर यहाँ पे ये पानी नीचे नीचे आता रहता है, ठीक है, ये पानी नीचे नीचे आता है और फिर ये सतपुड़ा और ये तवा का पार्ट ए बन जाता है, ठीक है, तवा रिवर का पार्ट ए बन जाता है। और दूसरा पार्ट बी है ये बैतूल से आता है, ठीक है, ये दोनों यहाँ से, ये बैतूल वाला यहाँ पे आता है और ये पचमढ़ी वाला यहाँ पे आता है। और एक रिजर्वायर है सतपुड़ा रिजर्वायर, यहाँ पे ये पानी अक्यूमुलेट हो जाता है। अच्छा, पानी अक्यूमुलेट होने के बाद क्या होता है? पानी अक्यूमुलेट होने के बाद ये सीधा सा एक रिवर होके ये जाता रहता है, ठीक है, ये एक रिवर होके जाता रहता है। बात समझ में आया? ठीक है, एक है पार्ट ए और एक है दूसरा part B. Part A start होता है आपका पचमढ़ी साइड से, होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट से, और दूसरा है पार्ट बी बैतूल डिस्ट्रिक्ट से। बट एक चीज़ देखना है, अगर पचमढ़ी भी हो बैतूल भी हो, स्टार्ट होता ये है सतपुड़ा माउंटेन से, ठीक है, सतपुड़ा माउंटेन से स्टार्ट होता है। बैतूल में भी सतपुड़ा माउंटेन्स है, ठीक है, और ये भी महादेव हिल्स और ये जो पचमढ़ी की जो भी हिल्स है वो सतपुड़ा का ही पार्ट है, ठीक है। तो अगर टेक्निकली पूछे तो कहाँ से स्टार्ट होता है तवा रिवर? तवा रिवर स्टार्ट होता है सतपुड़ा माउंटेन से। चलिए, अच्छा, तो आपका जो रिवर है तवा रिवर वो यहाँ तक पहुँच गया, ठीक है, तवा रिवर यहाँ तक पहुँच गया। अब यहाँ पे एक डैम बना है, ठीक है। तो क्या होता है कि आपका जो रिवर है जो तेज़ी से अगर आता है उसके सामने आप कुछ ऑब्स्ट्रक्शन रख दो, जैसे आप डैम बना दो, तो क्या हो जाता है वो डैम फिल कर देता है, पानी फिल कर देता है, ठीक है, एक रिजर्वायर बना देता है। तो क्या हुआ, तो तवा रिवर 1958 में यहाँ पे एक डैम बना दिया, ठीक है, ये तवा डैम बना दिया यहाँ पे। तो ये एक बहुत बड़ा रिजर्वायर बन गया। तो ये बेसिकली यहाँ पे एक फॉरेस्ट था, बोरी फॉरेस्ट, उसको उसने सबमर्ज कर दिया, बहुत सारे जीव जंतु मरे, पर वो सब बात की पहले की बात है, अब जान दो जो भी हो। तो बेसिकली हो क्या रहा है कि ये वन ऑफ द रीज़न इसको बनाया इसलिए गया था कि यहाँ से थोड़ा पानी डाइवर्ट कर दिया जाए। तो पानी आप देख रहे हैं कि ये जो है आपका रिजर्वायर है, ये आपका रिजर्वायर है, ठीक है, और ये आपका डैम है, ये जो ब्लैक में है ये आपका डैम है, ठीक है। डैम से आपने एक पार्ट आपने तवा कैनाल से भेजा और दूसरा बाकी ये है आपका तवा रिवर, ठीक है, ये आपका तवा रिवर है। तो ये जो तवा कैनाल है ये जाता है आपके खरगोन एरिया में, पूरा वेस्ट, नर्मदा की तरह ये पूरा वेस्ट की ओर चला जाता है।
वेस्ट की ओर इसलिए जाता है क्योंकि जो कॉटन रिच एरिया है, ठीक है, जहाँ पे कॉटन ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, उसमें इवन तो कॉटन को उतनी ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, बट उस एरिया में ये लोग पानी बेचते हैं, ठीक है, क्योंकि खरगोन खंडवा उस एरिया में ये जो एक्सट्रीम मालवा और अलीराजपुर ये जो एरिया है वहाँ पे पानी की थोड़ी किल्लत है, तो ये जो तवा कैनल के तवा कैनाल थ्रू ये पानी वहाँ पे डाइवर्ट किया जाता है, ठीक है। तो मैंने बात किया कि यहाँ पे, यहाँ पे हमने बात की 1958 में तवा जो रिवर है उसके ऊपर एक इन लोगों ने डैम बना दिया। डैम की वजह से एक रिजर्वायर बन गया, ठीक है। रिजर्वायर की वजह से जो फॉरेस्ट था उस एरिया के वो काफ़ी सबमर्ज हो गए, ठीक है। अब डैम इसलिए उस वक्त बनाया गया था क्योंकि उनको एक कनाल डाइवर्ट करना था, ठीक है। उस कनाल का नाम है तवा कनाल या तवा नहर, ठीक है, तवा नहर या तवा कनाल। तो उसके बाद ये डाइवर्ट हुआ तो कुछ पानी इस तरफ चला गया और ये जो, ये जो पानी है, ठीक है, ये अभी भी तवा रिवर ही कहा जाता है। अच्छा, अब ये जो तवा डैम है, ये जो तवा डैम है ये एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट डैम है, ठीक है, एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट डैम है, ठीक है। आई रिपीट अगेन, ये तवा डैम एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट डैम है। अच्छा, मैं एक मिनट ये सब चीज़ें साफ कर देता हूँ, गंदा लग रहा है, ठीक है। उसके बाद ये जो तवा रिवर है वो आगे जाता है और ये मिलता है, इसके ऊपर एक बना हुआ है ब्रिज, तवा ब्रिज, ठीक है, ये ब्रिज बना है तवा ब्रिज, ये एमपी का सबसे बड़ा ब्रिज है, ठीक है। हमने तो फिर क्या याद किया, इस रिवर के ऊपर यानी कि तवा रिवर के ऊपर सबसे बड़ा डैम है, सबसे लंबा डैम है तवा डैम, और सबसे बड़ा ब्रिज भी तवा ब्रिज भी इस इस रिवर के ऊपर भी है, ठीक है। उसके बाद ये होशंगाबाद साइड में, होशंगाबाद थोड़ा सा एरिया में ये नर्मदा के साथ मिल जाता है और नर्मदा आपको पता है कि अरेबियन सी में मिल जाता है, ठीक है। तो एक और बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे है आपका पचमढ़ी हिल्स, ठीक है। पचमढ़ी हिल्स में जब तवा, जब यहाँ पे बारिश होती है तो बहुत सारे वाटरफॉल्स बनते हैं, बहुत प्यारे वाटरफॉल्स मिलते हैं आपको। बारिश के टाइम पे जाना चाहिए, बहुत प्यारी जगह है पचमढ़ी, ठीक है। तो यहाँ पे एक है बी फॉल्स, ठीक है, ये एक बहुत प्यारा वाटरफॉल है। फिर उसके पास है डचेस फॉल, तो ये है आपका डचेस फॉल, ये है। फिर है उसके बाद रजत फॉल, ठीक है, उसके बाद है अप्सरा फॉल। तो ये चा-, तीन चार फॉल्स है जो आपको याद करना है। अभी याद करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये लेक्चर है तवा के ऊपर। मैं एक स्पेसिफिक लेक्चर बनाऊंगा सिर्फ वाटरफॉल्स के लिए, बहुत मज़ा आएगा। मैं उसमें गूगल, अ, गूगल मैप्स में थ्री डी व्यूज़ दिखाऊंगा, बट अभी के लिए बस तवा के बारे में याद करना है। तो यहाँ पे यह है पचमढ़ी, ठीक है, यह है पचमढ़ी एरिया। पचमढ़ी कहाँ पे है? होशंगाबाद में। पचमढ़ी साइड से थोड़ा सा पानी आता है तवा का, फिर बैतूल साइड से भी तवा पे तवा का पानी आता है। ये मिलता है सतपुड़ा रिजर्वायर में। फिर एक होके ये तवा रिवर बनता है और यहाँ पे एक डैम बना दिया तो उसकी वजह से एक रिजर्वायर बन गया। फिर यहाँ से एक नहर निकाला गया है तवा कैनाल, और तवा कैनाल किस लिए यूज़ होता है? सिंचाई करने के लिए। कहाँ पे? खरगोन खंडवा एरिया में, बहुत वेस्ट में। अब इसका प्रॉब्लम यह है कि ये जो कैनाल है इसको लंबा करते ही जा रहे हैं, तो ये कहाँ रुक गया है इसका कोई किसी को कुछ आइडिया नहीं है अभी, ठीक है।
उसके बाद ये जो वाला पार्ट है ये नर्मदा में मिल जाता है, ठीक है। अच्छा, ये आपको बेसिक मैप है। अब मैं आपको थ्री डी मैप दिखाता हूँ गूगल मैप में, बड़ा मज़ा आएगा आपको, एक्चुअली जल्दी समझ में आ जाएगा। चलिए, अच्छा, तवा रिवर को जानने से पहले हमें देखना होगा कि तवा रिवर के दो ब्रांचेस हैं, ठीक है। एक ब्रांच बैतूल से आता है और दूसरा ब्रांच पचमढ़ी से आता है, ठीक है। दो ब्रांचेस है, एक बैतूल से आता है और दूसरा पचमढ़ी से। तो सबसे पहले हम पचमढ़ी वाला ब्रांच देखते हैं। तो ये है आपका महादेव हिल, ठीक है, इसके ऊपर है महादेव टेम्पल, यह है पचमढ़ी, ठीक है। पचमढ़ी है हिल स्टेशन होशंगाबाद में। तो सबसे पहले यहाँ इस एरिया में बारिश होती है, ठीक है। बारिश की वजह से जो पानी है वो नीचे आता है, ठीक है, पानी नीचे गिरता है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, बारिश का पानी नीचे आता है। तो नीचे आने की वजह से ये यहाँ पे मतलब धीरे धीरे यहाँ पे इकट्ठा होने लगता है और वो एक टाइप का रिवर बनने लगता है। अब यहाँ से वो रिवर निकलते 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 आपको जाना है एक एरिया पे, वो है सतपुड़ा रिजर्वायर। मैं अभी दिखाता हूँ, ठीक है। तो मेरे को बस एक बार गोल घुमाने दो उसको, ठीक है। आपने गोल घुमा दिया, ठीक है। चलिए अब मैं इसको थोड़ा नीचे करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सतपुड़ा रिजर्वायर, ठीक है, और यहाँ आपका महादेव हिल्स, ठीक है, महादेव हिल्स यहाँ पे था। तो यहाँ पे एक और ब्रांच आता है, वो है बैतूल वाला ब्रांच, ठीक है, यहाँ से आता है बैतूल वाला ब्रांच, ठीक है। ये जो दिख रहा है आपको ये है बैतूल वाला ब्रांच। और यहाँ से एक आता है, यहाँ से महादेव वाला ब्रांच आता है, यानी कि पचमढ़ी वाला ब्रांच, और ये यहाँ पे मिल जाते हैं, ये दोनों ब्रांचेस यहाँ मिल जाते हैं, ठीक है, सतपुड़ा रिजर्वायर में, ठीक है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, ये है बैतूल वाला ब्रांच, ठीक है, बैतूल वाला ब्रांच बैतूल से आता है, और दूसरा है महादेव वाला ब्रांच, ठीक है, यानी कि पचमढ़ी वाला, यहाँ से वो पचमढ़ी वाला ब्रांच आता है। तो यहाँ पे पानी इकट्ठा होता है, ये है आपका सतपुड़ा रिजर्वायर, ठीक है, ये है आपका सतपुड़ा रिजर्वायर, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा पानी इकट्ठा होने के बाद वो फिर से तवा नदी, ठीक है, मतलब आगे बढ़ता रहता है, ये बढ़ने लग गया फिर से तवा रिवर, ठीक है, ये है आपका तवा रिवर, ये जा रहा है। अच्छा, अब मेन चीज़ ये चलते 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 ये खुद का एक रिजर्वायर बना देता है, ठीक है, खुद का एक रिजर्वायर बना देता है, मैं वो दिखाता हूँ आपको। तो ये है आपका तवा रिवर, ठीक है, और यहाँ पे हम आ गए हैं रिजर्वायर पे। तो यहाँ पे बेसिकली एक डैम बना है, मैं दिखाता हूँ वो डैम। तो यहाँ पे एक डैम बन गया है, तो डैम की वजह से पानी यहाँ पे एक्यूमुलेट हो गया है, तो इसको कहते हैं तवा रिजर्वायर, ठीक है। ये है आपका तवा रिजर्वायर, ठीक है, ये बड़ा सा रिजर्वायर, ठीक है, ये है लेक जैसा जो बन गया है वो है आपका तवा रिजर्वायर। तो मैं अब दिखाता हूँ आपको जो वो डैम है, तो ये है वो डैम, ठीक है, ये है तवा डैम। मैं एक मिनट इसको दिखाता हूँ, ओके। तो ये है वो वाला डैम, एक मिनट, ओके। तो ये है वो वाला डैम, ठीक है, ये है रिजर्वायर, तवा रिजर्वायर, और ये है तवा डैम, ठीक है, ये है डैम और ये है तवा रिजर्वायर। अच्छा, तो ये क्या है? तो ये बेसिकली तवा रिवर वापस से तवा रिवर ही है, ठीक है। मैं फिर से दोहराता हूँ, ये है तवा रिवर, ठीक है, ये है तवा रिजर्वायर, और पीछे भी जो था वो भी तवा रिवर ही था, और ये है तवा डैम, ठीक है, ये है तवा डैम, तवा रिजर्वायर, तवा डैम, और वापस से ये है तवा रिवर। अच्छा, इसमें एक इंपॉर्टेंट सी चीज़ देखनी है, ठीक है, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। तो यहाँ से, ठीक है, थोड़ा सा पानी हमारे एमपी के इंजीनियर्स ने इसको डाइवर्ट कर दिया है, ठीक है। तो ये आपका तवा रिवर है और यहाँ से एक थोड़ा सा पानी तवा चैनल से डाइवर्ट किया है, ये एक चैनल बना दिया है, ठीक है। यहाँ पे उन लोगों ने रिजर्वायर बना दिया, ठीक है, कमाल की इंजीनियरिंग की है इन लोगों ने यहाँ पे। यहाँ पे सबसे पहले उन्होंने डैम बना दिया, फिर मेन जो पानी वो जा रहा है वो है तवा रिवर, ठीक है, और एक चैनल निकाल दिया इन लोगों ने यहाँ से, ठीक है, यहाँ से एक चैनल निकाल दिया। तो ये है आपका तवा चैनल, ठीक है, ये है आपका तवा चैनल। तो ये तवा चैनल एक्चुअली जाता है बहुत दूर तक, ठीक है, ये तवा चैनल जाता है बहुत दूर तक, ठीक है। ये आप देख रहे हैं, ये है आपका रिजर्वायर, ये है तवा रिवर और ये है तवा चैनल, ठीक है, चैनल निकाल दिया उन लोगों ने। तो बेसिकली इसका पर्पस ये है, जो एरिया जहाँ पे बारिश नहीं होती उस एरिया में इन लोगों ने पानी डाइवर्ट कर दिया। देखिए ये पानी जा रहा है, ये है तवा चैनल, ठीक है। तो ये कहाँ तक जाता है? ये एक्चुअली खंडवा तक जा रहा है आजकल, ठीक है, ये वाला पानी खंडवा तक जा रहा है। तो मैं वहाँ तक नहीं लेके जा रहा हूँ आपको, बस आपको एक फैक्ट बता रहा हूँ। तो एक और बार रिपीट कर लेते हैं, ठीक है। ये है आपका सॉलिड सा तवा रिवर, ठीक है, और ये है तवा रिजर्वायर, ये है आपका तवा डैम, और यहाँ पे एक चैनल के द्वारा आपको डाइवर्ट कर दिया है। चैनल ये है तवा चैनल, ठीक है, पानी डाइवर्ट कर दिया थोड़ा सा, ताकि खंडवा जैसे एरिया जहाँ पे ज़्यादा बारिश नहीं होती वहाँ पे पानी की मत जो किल्लत मचती है उसको वो सॉर्ट आउट कर दे, ठीक है। तो यहाँ पे ये है तवा चैनल। अच्छा, अब ये तवा रिवर आगे की ओर जा रहा है, अब ये तवा रिवर आगे की ओर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है। अब यहाँ पे एक ब्रिज आएगा, ठीक है, आपको एक ब्रिज आएगा, उसको आपको देखना है। शायद ब्रिज आगे निकल गया है, नहीं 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 निकला। तो ये है तवा रिवर, तवा रिवर अब आगे जा रहा है, आगे जा रहा है, आगे जा रहा है, और आप देख सकते हैं कि ये चैनल वो है, ठीक है, ये है वो चैनल, ठीक है, ये है वो चैनल, और वो जा रहा है खंडवा साइड, ठीक है। तो ये है आपका जो रिवर, तवा रिवर, और यहाँ पे, यहाँ पे वो नर्मदा से मिल गया, ठीक है, ये है नर्मदा, यहाँ पे नर्मदा से मिल गया, ठीक है, यहाँ पे नर्मदा से मिल गया। तो यहाँ पे कहीं वो ब्रिज है, ठीक है, तवा ब्रिज, ये है आपका तवा ब्रिज। एक मिनट, एक मिनट, तो यहाँ पे कहीं है तवा ब्रिज, तो मैं शायद गलत बता रहा हूँ, तो यहाँ पे कहीं है तवा ब्रिज। हाँ, मेरे हिसाब से यही है तवा ब्रिज, ठीक है, ये है आपका तवा ब्रिज। तो ये है एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज, ठीक है, ये है एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज, ठीक है, होशंगाबाद में ये है एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे वो, तो ये जो एरिया है जहाँ पे नर्मदा तवा से मिलता है, तवा नर्मदा से मिलता है, उसको कहते हैं बांद्राबान, ठीक है, बांद्राबान। तो ये है सबसे बड़ा पुल, दैट इज़ तवा ब्रिज, ठीक है, एमपी का सबसे बड़ा ब्रिज, ठीक है, ये है होशंगाबाद में और ये जा रहा है आपका तवा रिवर, ठीक है। तो आपको बेसिकली जस्ट तो समझ में आ गया होगा, एक और बार मैं अच्छे से समझाता हूँ, ठीक है, आप जाइए मत, एक और बार अच्छे से आपको याद हो जाएगा। तो ये है आपका तवा रिजर्वायर, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, ये है आपका तवा रिजर्वायर, ये है आपका तवा रिवर, और यहाँ से आपको जाता हुआ दिख रहा है वो है आपका नर्मदा रिवर, ठीक है, ये है आपका नर्मदा रिवर, ये है तवा रिवर। अच्छा, अब दो तीन और रिवर्स को आप देख ही रहे होंगे, उसको आप शायद पहचानते होंगे। ये है आपका दुधी रिवर, ठीक है, यहाँ पे है आपका शक्कर रिवर और यहाँ पे है आपका सीतारवी रिवर, ठीक है, शक्कर रिवर, सीतारवी रिवर, दुधी रिवर, तवा रिवर, और ये है आपका जो सबको लेके चल रहा है मध्य प्रदेश की शान नर्मदा रिवर, ठीक है, बढ़िया। चलिए, तो कैसा लगा गूगल मैप? बढ़िया था। चलिए अब हम देखते हैं कंटेंट। तो अब हमने बात की थी कि तवा के दो ओरिजिन प्लेस है, एक है सतपुरा हिल्स बैतूल में और दूसरा है महादेव हिल्स, वो भी सतपुरा का ही पार्ट है, वो है पचमढ़ी होशंगाबाद में। तो अगर कोई पूछेगा कि तवा कहाँ से स्टार्ट होता है, तवा स्टार्ट होता है सतपुरा हिल्स में, सतपुरा माउंटेन रेंजेस में, ठीक है। और उसके दो वेरिएंट्स हैं, एक है महादेव हिल्स, महादेव हिल्स से एक पार्ट आता है वो है पचमढ़ी वाला, होशंगाबाद वाला, और दूसरा स्टार्ट होता है बैतूल वाला, ठीक है, दो पार्ट है। अच्छा, और ये वेस्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, वेस्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, और इसका लेंथ है 172 किलोमीटर। तो ये याद करना है, 172 किलोमीटर याद करना है, क्योंकि ये नर्मदा का सबसे, सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, तो इसीलिए इसका नंबर याद करना होगा 172 kilometre, it's the longest tributary of Narmada. अच्छा, और ये ऑफ कोर्स अपन को पता है कि ये तवा ब्रिज सबसे लंबा ब्रिज है एमपी का, ठीक है, तवा ब्रिज एमपी का सबसे लार्जेस्ट ब्रिज है और ये होशंगाबाद में है। अच्छा, उसके बाद अब देखते हैं कि एक तवा डैम बना था 1958 में, वो भी हमने याद किया था। तो इसका पर्पस क्या था? इसका पर्पस था कि खंडवा और खरगोन जो नीमड़ एरिया कहते हैं, वहाँ पे जो कॉटन है उसकी सिंचाई की हेल्प करने के लिए, और जो काफ़ी बैरन एरिया है, जो ड्राउट प्रोन एरिया है, वहाँ पे पानी लाया जाए, तो इसीलिए वो कैनाल बनाया गया था, ठीक है, तवा कैनाल या तवा नहर।
तो द डैम का नाम है बबाई मखनलाला नायर, ठीक है, बबाई मखनलाला नायर, उस एरिया का नाम है बबाई, ठीक है, तो इसीलिए उसका नाम भी वैसे ही पड़ा हुआ है। और ये एमपी का लॉन्गेस्ट डैम है। तो हमने देख लिया कि एमपी का लॉन्गेस्ट डैम तवा है, एमपी का लॉन्गेस्ट ब्रिज भी तवा ही है, ठीक है। चलिए, अच्छा, Tawa reserve is has submerged several part of the Bori reserve. ये तो अपन को पता ही है कि तवा रिजर्व ने बोरी, जब तवा के ऊपर जब डैम बना था तो एक रिजर्व बन गया था, ठीक है, एक बहुत बड़ा रिजर्वायर बन गया था। अब इस रिजर्वायर की वजह से जो बोरी रिजर्व था, बोरी रिजर्व जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के लिए था, उसके बाद में भी बात करेंगे, ठीक है, एनवायरनमेंट सेक्शन में देखेंगे। बट अभी के लिए देखो कि बोरी रिजर्व के जो, जो काफ़ी एरिया है वो सबमर्ज हो गया था। चलिए अब थोड़ा देखते हैं वाटरफॉल्स के बारे में। वाटरफॉल्स का बस थोड़ा सा देखना है कि नाम क्या क्या है, और उसके बाद देखेंगे कि तवा के जो ट्रिब्यूटरीज है, तीन ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है, तवा के तीन ट्रिब्यूटरीज है, उसके बारे में और देख लेते हैं। चलिए, अच्छा, तो तवा के तीन ट्रिब्यूटरीज कौन से हैं? देनवा, मलिनी एंड सुखवाता, ठीक है, ये याद करना है, देनवा, ठीक है, देनवा, मलिनी एंड सुखवाता, ठीक है, देनवा, मलिनी एंड सुखवाता। अब वाटरफॉल्स है बी फॉल्स, जमुना, रजत, डचेस, अप्सरा। और सिल्वर फॉल्स एग्जैक्टली वहाँ का नहीं है, बट इसलिए इंक्लूड किया गया है क्योंकि ये जो डचेस फॉल्स के जस्ट पास है ये सिल्वर फॉल्स, और ये जो पानी जिससे आपका जो तवा रिवर बनता है उसी पानी से ये सिल्वर फॉल्स भी बनता है। तो इसीलिए कोई कन्फ्यूजन है कि अगर तवा का पानी से ही ये सिल्वर फॉल्स बनता है तो टेक्निकली हाँ कह सकते हैं। चलिए अब थोड़ा एमसीक्यू सॉल्व करते हैं। अच्छा, तो सबसे पहला क्वेश्चन एमसीक्यू में सबसे पहला question, which is the longest tributary of Narmada. हमने बात की थी कि तवा है, ठीक है, तवा है तो करेक्ट आंसर है सी। उसके बाद what is the length of the Tawa river, ये हमने बात की थी कि इसका लेंथ पूछा जाएगा क्योंकि 172 किलोमीटर इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एमपी का, एमपी में जो नर्मदा है उसका सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है, इसीलिए 172 किलोमीटर। अच्छा, is the place where Tawa joins Narmada, ये एक इंपॉर्टेंट विलेज है भद्राबान, ठीक है, हमने गूगल मैप्स में देखा था कि भद्राबान एक विलेज है जहाँ पे ये नर्मदा से मिलता है, तो करेक्ट आंसर है भद्राबान। तवा नर्मदा से मिलता है वो है, उस जगह का नाम है भद्राबान। चलिए उसके बाद देखते हैं which of them is not a waterfall associated with Tawa river. Tawa river के साथ इनमें से चार कौन सा वाटरफॉल है जो तवा का नहीं है? तो तवा का रिवर जॉग वाटरफॉल नहीं है, जॉग वाटरफॉल एक्चुअली आता है कर्नाटका में, तो करेक्ट आंसर यह है ये। फिर अप्सरा तो तवा का पार्ट है, बी वाटरफॉल्स और डचेस, तो ये सब गलत है, जॉग वाटरफॉल सही है क्योंकि क्वेश्चन है कि तवा के साथ जो एसोसिएशन में नहीं है, जो वाटरफॉल तवा से रिलेटेड नहीं है उसके बारे में बताओ, तो वो है जॉग वाटरफॉल। जॉग वाटरफॉल है कर्नाटका में। चलिए ख़त्म करते हैं।